हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आप लोगों को बताऊं कि आज हम जो Reasoning का टॉपिक करने जा रहे हैं उसका नाम है Blood Relation. हर एक पेपर में आपको यहाँ से एक या दो या तीन क्वेश्चंस तो देखने को मिलते ही हैं। आज जो हम ये क्वेश्चन को, इस टॉपिक को उठा रहे हैं, तो मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही बता दूं, मैं इसकी गारंटी लेता हूं कि आप जब पेपर में जाएंगे आप लोग इसका क्वेश्चन को सॉल्व करके आएंगे ही आएंगे। मैं आपको इस तरीके से करवाऊंगा। आज हम बात करेंगे कि Blood Relation कितने टाइप्स का होता है, कितने तरीकों के Blood Relation के क्वेश्चन बन सकते हैं, क्वेश्चन को करने की अप्रोच क्या होती है, क्वेश्चन हमारा ज़्यादातर गलत कब होता है, तो आज हम इस पर बात करेंगे। काफ़ी मज़ा आएगा, तो आप लोग ध्यान से सुने। आपका जो Reasoning का सेक्शन है वो मैं कवर करवाऊंगा। मेरा नाम आप लोग जानते हैं, मैं Sumit Puri। आप लोग जो ऐप पे अभी ये लेक्चर देख रहे हैं, तो ये ऐप TRIPLE S आप लोगों के लिए ही बनाई गई है। टारगेट ये है कि आप लोग अगर JKPSI या स्टॉक असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग इसमें पूरे नंबर लिखें। तो चलो अब स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बेसिक चीज समझाता हूँ, Blood Relation होता क्या है। अब जैसे मान लीजिए आप हैं और आपका कोई भाई है, अब इनके बीच में रिलेशन होगा, मुझे कैसे पता चलेगा Blood Relation की फॉर्म में, क्वेश्चन की फॉर्म में कि ये इनके बीच में रिलेशन है। हम किस तरीके से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। मान लीजिए एक का नाम है ए और एक का नाम है बी, दोनों भाई हैं, तो यहां पे मैंने इनके बीच में एक लाइन ड्रॉ कर दी, जो कि यहां पे ये ड्रॉ कर दी मैंने आपके सामने। अब दोनों भाई हैं, इसका मतलब क्या है, ये दोनों क्या है, मेल है। इनको आप बहुत तरीकों से रिप्रेजेंट कर सकते हो, कुछ लोग प्लस करते हैं, लेकिन हम लोग किससे रिप्रेजेंट करेंगे, हम लोग बनाएंगे बॉक्स। यहां पे मैंने आपको चीज क्या सिखाई, ये जो एक सिंपल सी चीज मैंने ड्रॉ करी है, इसका क्या मतलब है, A is brother of B. I hope यहां तक क्लियर है। अब मान लीजिए एक है यहां पे ए और एक है यहां पे बी और एक है यहां पे सी। अब मुझे किसी ने कहा है कि A is brother of B and B is sister of C, how C is related to A. अब ये चीज हमें एग्जामिनर पूछता है बहुत आसानी से। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, हम लोग देखते हैं यहाँ पे ए क्या है, यहाँ पे हमें क्या कहा गया है, ए जो है वो भाई है किसका, बी का। बी क्या है, बी एक सिस्टर है किसकी, सी की। अब हम लोग देखते हैं how is C related to A. अब यहाँ पे ऑप्शन आपको दिया होगा सिस्टर या ब्रदर। बहुत सारे लोग यहाँ पे मार्क करते हैं सिस्टर, बहुत सारे लोग मार्क करेंगे ब्रदर, लेकिन यहाँ पे अब मैं आपको बताऊंगा जहां पे मैक्सिमम लोग गलती करते हैं। रूल नंबर वन, ये आपको किसी बुक में नहीं दिखेगा जो मैं आपको यहाँ पे सिखा रहा हूं। रूल नंबर वन क्या कहता है, बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में सिखाऊंगा आपको। जो क्वेश्चन में चीज गिवन है वही सच है, पहली चीज, ठीक है। पहला रूल क्या कहता है, जो क्वेश्चन में आप लोगों को चीजें गिवन है वही सच है। अब ये चीज क्या है मैं आपको यहाँ पे और सिंपल तरीके से बताऊंगा। मान लीजिए यहाँ पे ए की जगह, बी की जगह, इनकी जगह नाम दिए हो राम, श्याम, ठीक है, राम, गीता और श्याम। या फिर इसको मैं थोड़ा सा और आपको क्लियर कर देता हूं, थोड़ा सा आप लोगों को और इसमें चीजें समझ आ जाएंगी। Ram is brother of Geeta and Geeta is sister of Shyam. दिया हो how is Shyam related to Ram. अब आप लोग क्या करेंगे, आप लोग यहां पे इस डायग्राम में बनाओगे इस तरीके से, क्या लिखोगे, राम क्या है, राम भाई है किसका, राम भाई है गीता का, और गीता क्या है, सिस्टर है श्याम की। अब यहां पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग देखेंगे अच्छा श्याम है, श्याम जो है मेल मेंबर्स के नाम होते हैं, तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा हम लोग मार्क कर देंगे ब्रदर। आपको बता दूं ये हो जाएगा गलत। रूल नंबर वन मैंने आपको क्या सिखाया है, जो क्वेश्चन में गिवन है वो सच है, खुद से कोई भी चीज प्रिडिक्ट नहीं करनी है। ये जो मैं आपको सिखा रहा हूं ये बिल्कुल बेसिक है, जिस किसी बच्चे को प्रॉब्लम आती है। अब यहां पे क्या है, देखो हम लोगों को नहीं पता श्याम मेल है या फीमेल है, तो इसका आंसर होगा can not determined. Rule number one मैंने आपको जो बेसिक सिखाया है याद रखना, ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट होगा। जो क्वेश्चन में गिवन है वही सच है, खुद से कोई भी चीज प्रिडिक्ट नहीं करनी है। वहां पे अगर लिखा है Geeta is brother of Shyam, तो Geeta is brother of Shyam. हम लोगों को यहाँ पे अपना दिमाग इन क्वेश्चंस पे अप्लाई नहीं करना है, जो एग्जामिनर क्वेश्चन में चीज देगा वो सच है। पहला पॉइंट यहाँ पे I hope clear होगा आप सबको। बहुत सारे बच्चे इसमें यहाँ पे गलती करते हैं, मैंने आपको पहला चीज बताई। अब हम थोड़ा सा और डिटेल में चलेंगे। ये पहला रूल था, सबसे इंपॉर्टेंट है। बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, एग्जामिनर एक ट्विस्ट डाल देता है इस फॉर्म में, बच्चे गलत कर देते हैं। जो चीज हमें गिवन है वही सच है, खुद से कोई चीज प्रिडिक्ट नहीं करनी। अगर वो कह रहा है कि Geeta is father of Rahul and Rahul is sister of Raj, तो ये हम लोग ऐसे ही बनाएंगे, Geeta is father of Rahul, Rahul is sister of Raj. अब ये जो मैंने यहां पे बनाया है ये कैसे बनाया है अब मैं आपको बताऊंगा। देखो अभी तक पहले चीज I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा क्या सिखाया अभी तक मैंने आप लोगों को।
मेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं बॉक्स से, फीमेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं सर्कल से, ठीक है। दूसरी चीज अब यहाँ पे आती है चीज जो अभी मैंने आपको बताई, हमने भाई बहन का रिश्ता जो था, सिबलिंग्स को हम लोगों ने किससे डिनोट करेंगे, सिबलिंग्स मतलब भाई या फिर आपकी बहन। अब यहाँ पे ये जो चीज मैंने बनाई है इसमें क्या है, ये मेल है ये फीमेल है, क्या हुए ब्रदर सिस्टर। ये मैंने बनाया इस तरीके से, ये क्या हुए, ये हुए ब्रदर ब्रदर, ठीक है। अब मान लीजिए मुझे एक कपल को शो करना है, यानी कि जो मैरिड कपल है उन्हें शो करना है। उन्हें मैं किस तरीके से करूंगा, उनके बीच में जो लाइन आती है वो डबल शो करती हैं। अब यहां पे आपको एक सिंपल फैमिली ट्री की तरह मैं चीज समझाऊंगा। मान लो ये आप है, ठीक है, आपका कोई भाई है, यहां तक आपको क्लियर है क्या है ये, ये मेल मेंबर आप है, अगर आप फीमेल है तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं, जैसे मान लीजिए ये मैं हूं, ये मेरा भाई है और यहां पे मेरी सिस्टर है। यहां तक आपको क्लियर है। अब जो मेरे पेरेंट्स हैं ये क्या हुए, अब ये जो जनरेशन बनाई है मैंने, ये आई आपकी सेकेंड जनरेशन, ठीक है। अब यहां पे क्या आए, ये हो गए मेरे फादर यहां तक। अब यहां मुझे अगर मदर को रिप्रेजेंट करना है, आप लोग यहां देख सकते हैं मैंने क्या कह रहा, मैंने डबल लाइन बनाई और ये मैंने बना दिया, और ये क्या हो गया मदर। अब अगर सपोज मुझे अपने ग्रैंडफादर यहां पे बनाने हो, ग्रैंडफादर अब यहां पे आते हैं दो तरीके के, एक जो आपके फादर की साइड से होते हैं जिन्हें आप दादाजी कहते हैं सिंपल लैंग्वेज में, एक जो आपके मदर के साइड से आते हैं जिन्हें आप नाना जी कहते हैं। अब जो मदर के एंड से आते हैं उन्हें हम कहते हैं मैटरनल ग्रैंडफादर। अब अगर मुझे नाना जी बनाने होंगे तो मैं किसके फादर बनाऊंगा, यहाँ पे मदर के, ये भी ग्रैंडफादर होंगे। और अगर मैं फादर के यहाँ पे बनाता हूं तो ये भी क्या होंगे, ग्रैंडफादर। लेकिन ये होंगे मेरे कौन से वाले, बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं, ये होंगे पेरेंटल और ये होंगे मैटरनल, मैटरनल ग्रैंडफादर। यहां तक I hope आप लोगों को सारी चीजें क्लियर चल रही होंगी। जो भी चीजें आती है पेरेंटल नहीं होते, इन्हें हम ग्रैंडफादर ही कहते हैं, कंफ्यूजन नहीं रखेंगे। मैटरनल में आ जाएगा यहाँ पे। अब मुझे अगर नानी बनानी है तो मैं यहाँ पे इस तरीके से बनाऊंगा। अगर आपसे कोई पूछे आपको यहाँ पे आ, मासी को रिप्रेजेंट करना है, किस तरीके से करोगे, मदर की सिस्टर, ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर हो रही हैं। अगर मुझे बुआ को रिप्रेजेंट करना है तो वो क्या होंगी यहाँ पे, जिसे हम आंट या अंकल की फॉर्म में हम कहेंगे, यहां पे क्या आ जाएगी, फादर की सिस्टर, ठीक है। अब यहां पे क्या आएगा नाम, मैटरनल सिस्टर, यानी कि मैटरनल आंट हम इन्हें कहेंगे जो हमारे होंगे। अब ये चीजें आपको यहाँ पे चीजें क्लियर हो जाएंगी। ये आपके नाना जी आए, ये हो गए आपकी नानी, और ये हो गया आपके आ, जो ग्रैंड मदर।
और यही आपको बता दूं, यही है Blood Relation, सारा का सारा यहां तक चीजें क्लियर। अब लेकिन एक और चीज मैं पूछूंगा आपसे, मान लीजिए अब यहां पे ये जो आपके यहां हमने फादर बनाए, ये आपकी आंट के क्या लगे? अब ये जो है यहां पे इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहेंगे ब्रदर इन लॉ। और अगर सेम मैं ये चीज पूछूं कि इनके ये क्या लगे, तो ये होगा यहां पे sister in law. I hope यहां तक आपको चीजें क्लियर होंगी, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं है। अब यहां पे अगर पूछा जाए मदर से ये क्या लगे, तो ये भी क्या होंगी आपकी सिस्टर इन लॉ। और अगर मैं पूछूं यहां पे आपकी जो बहन है वो आपकी आंट की क्या लगी, अब आप इसको सिंपल अपने रिलेशन में लगा समझ के चलो, अगर आप पहली बार समझ रहे हो आपको हो जाएगा। आप क्या लगी, यहाँ पे होगी भांजी, तो इसको हम क्या कहते हैं, नीस। और अगर आपसे पूछा जाएगा यहाँ पे भाई क्या लगा आपका, तो वो होगा नेफ्यू। ये सिंपल एक फैमिली ट्री मैंने यहाँ पे बनाया है, सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करी है। अगर आपको ये चीजें अभी भी समझ नहीं आई है तो कोई बात नहीं, जब क्वेश्चंस पे आएंगे तब आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। और ग्रैंडफादर का यहाँ पे आप क्या हुए, ये हुए ग्रैंडसन। ये एक सिंपल कंसेप्ट था। अब मैं आपके साथ चलता हूँ डायरेक्ट कितने टाइप की Blood Relation के क्वेश्चंस बनते हैं। देखो तो टोटल जो क्वेश्चंस बनते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। आज मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दूंगा, उसके बाद जब मैं आपको ये ओवरव्यू दे दूंगा तब हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। 25 से 30 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। 25 से 30 का एक पीडीएफ आप लोगों को ऐप पर मिल जाएगा, आप लोग उसको सॉल्व कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली, और आपका Blood Relation कंप्लीट। आपको इस तरीके से मैं ये चीजें करवा दूंगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे पहली टाइप की। पहली होती है डेसिफरिंग जम्बल्ड अप डिस्क्रिप्शन। अब ये होता क्या है, आप लोगों ने काफी सारे क्वेश्चंस देखे होंगे जिसमें आपको इस तरीके से चीजें लिखी होती है। Pointing to a man, Rahul said the boy playing cricket is the son of my father's wife. और पूछा जाता है कि वो इंसान राहुल के साथ किस तरीके से रिलेट करता है। अब इसको करने की अप्रोच क्या है, देखो अभी मैं आपको सिर्फ एक आइडिया दूंगा, प्रैक्टिस जब करेंगे सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। इन क्वेश्चंस को करते किस तरीके से है, अभी तक आपको सिंपल सा रूल बताऊंगा टाइप वन में। इसमें हम लोग अप्रोच करते हैं लास्ट टू फर्स्ट, मतलब जो चीज यहां पे एंड होती है इससे हम लोग चीज शुरू करते हैं और यहां तक पहुंचते हैं। कभी भी हम लोग यहां से नहीं शुरू करेंगे, बॉय से शुरू नहीं करेंगे। हम लोग सबसे पहले क्या जाएंगे, यहां से उल्टा इसको शुरू करते हैं। और ये क्वेश्चन बहुत बार पेपर में आता है, JKSSB भी बहुत बार पूछता है। अब यहां पे क्या लिखा गया है, यहां पे ये जो माई है ये कौन है, ये माई है बेसिकली राहुल, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा पढ़ते हैं। माई मतलब राहुल, हमने बना दिए यहां पे। राहुल ने क्या बोला, माई फादर्स। अब यहां पे मैंने आपको चीज बताई है, राहुल के अगर मुझे फादर बनाने हैं किस तरीके से बनाएंगे, इस तरीके से। राहुल मेल है या फीमेल है, अब ये क्वेश्चन पहला रूल नंबर वन मैंने आपको बताया हमें नहीं पता, ठीक है। यहां पे नाम से हमें प्रेडिक्ट नहीं करना है जब तक क्वेश्चन में मेंशन नहीं हो। तो तभी मैंने ना ही राहुल पे भी बॉक्स बनाया है ना ही सर्कल बनाया है। My father's wife यानी कि वो आ गए यहाँ पे इस तरीके से, जो यहाँ पे पहली लाइन गिवन है my father's wife हम लोगों ने यहाँ पे बना दिया। इसके क्या बाद क्या बोला, the man the boy playing cricket is the son of. अब बोला क्या गया है, क्या है वो, वो है सन ऑफ किसका, my father's wife, इनका बेटा है। अब पूछा क्या गया है क्वेश्चन देखो ध्यान से, how that man related to Rahul. अब ऑब्वियस ही चीज है यहाँ पे एक कि अब ये भी इन्हीं का बेटा है, ये भी इन्हीं का बेटा है, इनके बीच में रिलेशन क्या हुआ यहाँ पे, वो मैन राहुल का क्या लगा तो वो हुआ ब्रदर। अब यहाँ पे क्वेश्चन में ट्विस्ट देखो, अगर क्वेश्चन में पूछा जाता how how Rahul related to that man, इसका आंसर हम लोग क्या करते, इसका आंसर हम लोग करते कैन not determined, क्योंकि हमें नहीं पता, हमें नहीं गिवन कि राहुल मेल है या फिर फीमेल है। तो यहां पे ये क्वेश्चन आपको पहला समझाया, इस तरीके से क्वेश्चन मिलते हैं। सेकंड क्वेश्चन, आप लोग पहले वीडियो को करो पॉज, आप लोग इसको अटेम्प्ट करो, उसके बाद मैं इसको यहाँ पे डिस्कस करूंगा। ऑप्शंस मैंने यहाँ पे नहीं दिए, रीजन सिंपल सा है, क्यों नहीं दिए, क्योंकि ऑप्शन से आप लोग गेस करोगे, बेटर है कि आप एक बार इसको सॉल्व करो। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, पॉज करके एक बार खुद करो ट्राई। अब बोला क्या गया है, एक आदमी पे पॉइंट करते हुए लेडी ने कहा है। अब यहां पे जैसे लेडी लिखा है, हमें पता है कि फीमेल है और मैन के लिए क्या है तो ये पता है मेल है, ठीक है। His mother is the only daughter of my mother. अब यहां पे ये माई कौन है, यहां पे माई है ये लेडी। अब बनाएंगे किस तरीके से, सबसे पहले हमने बनाया लेडी, पता है लेडी क्या है, फीमेल होगा, सर्कल कर दिया, ठीक है। लेडी के लिए क्या बोला, my mother, यहां पे आ गया एक सर्कल पहला, ठीक है। अब my his mother is the only daughter of my mother, his daughter is the only mother of my, his mother is the only daughter of my mother. अब बोला क्या गया है, एक आदमी पे पॉइंट करते हुए एक लेडी ने कहा है, पहली चीज my mother यानी कि लेडी ने बोला है अपनी मदर के रिलेटेड, ठीक है। अब दूसरी चीज क्या है, his mother is the only daughter of my mother. His मतलब मान लो यहां कहीं मैंने बनाया वो आदमी। अब इसका क्या कहा गया है, इसकी जो मदर है, ठीक है, वो एकमात्र बेटी है किसकी, उस लेडी की मदर की। अब यहां पे जो ट्री बना है वो आप लोगों के सामने है। ओनली डॉटर कहा गया है तो यानी कि एक ही लेडी होगी। अब पूछा गया क्या है कि वो लेडी उस आदमी से किस तरीके से हुई। अब ये रिलेशन आप लोगों के सामने है, वो लेडी क्या हुई, वो लेडी हुई मदर। ठीक है, अगर आपको ये क्वेश्चन अभी क्लियर नहीं हो रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, हम लोग जब इस पे प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे तब हम बात करेंगे। आज मैं सिर्फ आपको टाइप्स का एक ओवरव्यू दे रहा हूं कि किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, और ये क्वेश्चन दो से तीन तरीके से आएंगे और दो से तीन मार्क्स के होंगे, उसको हम लोग कवर कर देंगे पेपर में। अब बात करेंगे टाइप नंबर टू के ऊपर, रिलेशन पजल। दूसरा टाइप आता है यहाँ पे रिलेशन पजल। अब रिलेशन पजल होता क्या है, इस पजल में क्या होता है, आप लोगों को एक से ज्यादा इंफॉर्मेशन दी जाती है किसी एक पजल फॉर्म में और आपको उसको डिकोड करना होता है, यानी कि एक फैमिली ट्री की तरह आपको बनाना होता है। उसके बाद आपको वहां पे सारे क्वेश्चंस के आंसर निकलते हैं। पहला आपको बता दूं, जो टाइप वन है उसमें कंफ्यूजन होती है, टाइप टू और टाइप थ्री बहुत ईजी होते हैं, पेपर में आप लोग आसानी से करके आ सकते हो। अब आते हैं यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन पे। क्या कहा गया है यहाँ पे, बोला क्या गया है, एक फैमिली के बारे में कहा गया है कि वहां पे कितने मेंबर्स हैं, टोटल छह आदमी हैं, छह मेंबर्स हैं जिनके नाम है A B C D E और एफ। अब बोला क्या गया है, ध्यान से सुनो और बनाते चलो। सबसे पहले क्या कहा गया है, ए और बी क्या है, मैरिड कपल। अब बहुत सारे लोग क्या करेंगे, ए और B is a married couple, इसको हम ऐसे बना देंगे, तो ये चीज गलत है। पहली चीज मैंने आपको बता दी, ठीक है, ध्यान रखना इन चीजों का। क्या कहा गया है यहां पे, यहां पे कहा गया है A is married to B, इस लाइन तक हमें नहीं पता कि कौन मेल है कौन फीमेल है, हम नहीं बनाएंगे। नेक्स्ट लाइन पे लेकिन लिखा गया है A being a male member, तो तब हम इसको इस तरीके से बनाएंगे। जब तक हमें कहा नहीं गया हम लोग नहीं बनाएंगे। अब बोला क्या गया है, D is the only son of C. अब यहां पे जो एक चीज है ना, ये जो क्वेश्चन मार्क है ना, कॉमा है, इसके बाद जो ये हु लिखा है ना, ये इसके बारे में ही बात की जाती है, ये भी ध्यान रखना। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन यहाँ पे भी क्रिएट करते हैं। अब बोला गया है D is the only son of C who is brother of A. कौन है ब्रदर ए का, तो वो है आपका सी। पहले तो आ गया यहाँ पे ये, और किसके लिए बोला गया है, डी क्या है, ओनली सन ऑफ सी, यानी कि ये मैंने डी को भी बना दिया। सन बोला है तो मैंने इसको क्या कर दिया, हमारे बॉक्स में रख दिया, ठीक है। यहां तक हम लोगों ने ये चीज बना दी है। E is the sister of D. अब क्या बोला गया है, ई क्या है, सिस्टर, तो सर्कल में आ जाएगा। और B is the daughter in law of F whose husband has died. अब यहां पे क्या बोला गया है, अब इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ो, ध्यान से समझो क्या बोला गया है यहां पे, B is the daughter in law of F. अब बी कौन है यहां पे, डॉटर इन लॉ मतलब पति की जो मदर है वो, यानी कि यहां पे क्या बना दिया मैंने, यहां पे आपका आ जाएगा एफ। अब मैंने यहां पे क्यों कहा है, क्योंकि यहां पे लिखा है हस्बैंड हैज डाइड, यानी कि ये क्या है, फीमेल है। तो पहला तो आ गया ये। अब पूछा क्या गया है कि एफ जो है वो ए से किस तरीके से रिलेट करती है। तो यहां पे आप लोगों के सामने मैंने डिकोड करके बनाया, आ गया यहां पे F is mother of A. अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा डी किस तरीके से रिलेट करता है बी के साथ, तो डी क्या है यहां पे, डी को हम बोलेंगे नेफ्यू। अगर आपसे पूछा जाएगा ई एफ का क्या लगी, तो ई क्या होगा यहाँ पे, ग्रैंड डॉटर। तो बस इसी तरीके से हमें अप्रोच करनी है। आज मैं सिर्फ ओवरव्यू देना हूं, जब क्वेश्चंस पे आऊंगा तो सब आपको बताऊंगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम, यहाँ पे एक और क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। ये क्वेश्चन मैंने आपको अभी करवा दिया है, नेक्स्ट पे आते हैं, एक सेकेंड जी। तो ये आपके सामने क्वेश्चन इस तरीके से दिया है। अब क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, फिर इसको बनाने की कोशिश करना। पहले पॉज कर लो, फिर इस पे चलेंगे, आगे सॉल्व करेंगे। Anita is the niece of Prateek's mother. पहला क्या है, पहले हम लोगों ने बना दिया प्रतीक। प्रतीक मेल है या फीमेल नहीं पता। Anita is the niece of Prateek's mother, Prateek की मदर है और अनीता क्या है, नीस है। अब हमें नहीं पता नीस किस तरीके से बनेगी, कैसे बनेगी, तो अभी के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको रखते हैं। नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। Anita's mother is Prateek Prateek's aunt. अब यहां पे आ गया, ये मैंने बनाई अनीता, यहां पे मैंने बनाई अनीता की मदर। प्रतीक की आंट होंगी, किस तरीके से होंगी, अगर ये क्या हुआ, यहां पे दोनों सिस्टर्स हुई। तो पहला I hope यहां से क्लियर हो गया होगा आपको। लेकिन अब यहां पे एक चीज क्लियर थी, अनीता क्या है, नीस, तो यानी कि ये क्या होगा आपका इस तरीके से, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा मैं यहां कर लेता हूं। Rohan is Anita's mother's brother. Anita की मदर ये है और इनका भाई कौन है, उसका नाम क्या है, उसका नाम है रोहन। ये चीज अभी तक यहां पे गिवन है। और Rohan mother is Anita's grandmother, तो ये यहां तक हमें चीजें गिवन है, तो ये हमने बना दी, ठीक है। यहां तक I hope यहां तक आप लोगों के सारी चीजें जो डाउट है वो क्लियर हो गए होंगे। अब पहला क्वेश्चन क्या बोला, Rohan's mother is dash of Anita's mother. Rohan की मदर कौन है ये, और पूछा गया है वो अनीता की मदर के क्या लगे, पहला क्वेश्चन। तो इसका आंसर आपके सामने है। अगर रोहन की मदर है, इनकी मदर है, यहाँ इनकी भी मदर होंगी, क्योंकि सिबलिंग्स की फॉर्म में बनाया है। तो यहां पे पहला आंसर क्या हो गया, mother. Prateek's and Anita's mother are, ये है प्रतीक की मदर और ये है यहाँ पे अनीता की मदर। ये दोनों आपस में क्या हुई, दोनों फीमेल हैं, क्या हुआ यहाँ पे आंसर, इसका आंसर हुआ सिस्टर्स, ठीक है, सिस्टर इन लॉ नहीं। I hope यहां तक क्लियर ही होगा आप लोगों को। रोहन इज प्रतीक's डैश। अब रोहन है यहां पे, प्रतीक है यहां पे, क्या लगेगा रोहन का प्रतीक, तो ये होगा अंकल। अगर यहाँ पे चीजें आपके सामने है, अंकल है, मटर्नल अंकल है, तो ये आप इसका आंसर कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए how is Prateek related to Rohan. इसका आंसर आप क्या करोगे? इसका आंसर होगा कैनॉट डिटरमाइंड। रीजन, क्योंकि हमें नहीं पता प्रतीक क्या है, गिवन नहीं है क्वेश्चन में, तो हम लोग नाम से जज नहीं करेंगे। यहां तक I hope आप लोगों को चीजें क्लियर होंगी। दो टाइप्स मैंने आपको बता दी। अब हम बात करेंगे थर्ड टाइप पे। इसके बाद एक आती है कोडेड रिलेशंस, जिसे हम Blood Relation की फॉर्म में जो कहेंगे। अब किस तरीके से होता है पहले हम उस पर आते हैं। इस तरीके से आपको मेंशन किया होता है। करने का तरीका क्या है, बहुत सिंपल है। देखो यहां पे क्या लिखा है, प्लस का मीनिंग है P is daughter of Q। अब इसको लिखना कैसे है, करना कैसे है, पहले हम बता देते हैं। P माइनस Q मतलब P is wife of Q, multiply का साइन है तो मतलब बहन है, डिवाइड का साइन है तो मतलब फादर है। और यहाँ पे इस तरीके से आपको एक इक्वेशन दी जाती है। अब क्या है, देखो जब भी आपके सामने इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, सबसे पहले क्या करो, शॉर्ट फॉर्म में लिख दो। प्लस का मतलब क्या है, प्लस का मतलब है डॉटर, माइनस का मतलब है यहाँ पे वाइफ, मल्टीप्लाई का मतलब है यहाँ पे सिस्टर, और डिवाइड का मतलब है यहाँ पे फादर। यहां तक I hope सब चीजें क्लियर हुई होंगी। अब चीजें क्या है जो इस इक्वेशन में दी है, m minus n, m minus n मतलब m is wife of n, मैंने इसको बना दिया। समझ आया यहां तक? अगला क्या है, n डिवाइडेड बाय q। अब डिवाइडेड का क्या मतलब हुआ, फादर, यानी कि n is father of q। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। अब पूछा क्या गया है, how is m related to q, तो m किस तरीके से रिलेट करेगा, यहां पे आंसर आ गया मदर। अगर यहां पे चीज दी होती है आपको how Q is related to m, तब आप इसका क्या करते हैं answer, can not determine. Can not determine मैं आपको बार बार बता रहा हूं ताकि आपके दिमाग में ये चीज घुस जाए और आप लोग इसको गलत करने से पहले सौ बार सोचें, ठीक है। I hope यहां तक चीजें क्लियर होंगी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे। लास्ट क्वेश्चन आज का, ज्यादा लेक्चर मैं इसको नहीं खींचूंगा, कल सीधा प्रैक्टिस क्वेश्चंस पे आएंगे। अब यहाँ पे क्या लिखा गया है, मल्टीप्लाई का मतलब होगा फादर, माइनस का मतलब होगा सिस्टर, प्लस का मतलब होगा मदर, और डिवाइड का मतलब होगा यहाँ पे ब्रदर। ये चीजें हमें यहाँ पे डेटा गिवन है। उसके बाद हमने एक बार लिख दिया तो हमें इसको पढ़ने की जरूरत नहीं। अब क्या बोला गया है, बी प्लस डी, प्लस का मतलब मदर, यानी कि B is mother of D, D multiply by M, multiply का साइन क्या कहता है कि डी क्या है, D is father of M। Next M divided by N, divide क्या कहता है ब्रदर, यानी कि M is brother of N। Question में क्या पूछा गया, अब डायरेक्ट उस पर आओ, how is M related to B। अब एम बी का क्या लगा आप लोगों के सामने, इसका आंसर आप लोग आसानी से कर सकते हैं। एम क्या लगा यहां पे, एम लगा ग्रैंड son, option number C. अगर पूछा जाता how N is related to B, तब इसका आंसर क्या हो जाता? तब इसका आंसर हो जाता ग्रैंड डॉटर या ग्रैंड सन। ठीक है, यहां तक आई होप आपको आज ये चीजें क्लियर हुई होंगी। ये लेक्चर मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। आप लोगों का जितने भी Blood Relation के क्वेश्चंस हैं, यहाँ पे मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, अगर आप लोग स्टॉक असिस्टेंट के स्टूडेंट्स हैं तो आप लोग इसमें thirty out of thirty score करके आओगे Reasoning सेक्शन में। अगर आप लोग JKPSI के लिए कर रहे हो तो जो दो क्वेश्चंस आएंगे उसमें आपका गारंटी ये ठीक होगा। मैं आपको सारा जो Reasoning आपकी सात से आठ नंबर की होगी या दस नंबर की होगी मैक्सिमम, सारी वहां से मैं आपको करवा दूंगा। कल हम लोग दो तरीके के क्वेश्चंस को करेंगे। मैं आपके लिए पहले लेके आऊंगा एक बेसिक लेवल क्वेश्चंस। कल हम लोग कोशिश करेंगे बेसिक लेवल क्वेश्चंस को सॉल्व करें। आठ से दस क्वेश्चंस होंगे वहां पे, दस से बारह होंगे, और उसके बाद मैं एक लेके आऊंगा एडवांस लेवल। एडवांस लेवल करना जरूरी क्यों है? एडवांस लेवल जितना हम लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही हम लोग चीज़ों को सीखेंगे, डिफिकल्ट होंगे। पहले आप पॉज करके सॉल्व करना, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो चलो अभी के लिए आज का ये सेशन इतना ही रखते हैं। I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा और आपको जो टॉपिक की ये कंसेप्ट दिए गए हैं ये आपको समझ आए होंगे। तो चलो bye bye, take care, all the best, मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ।